Hello guys, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज की वीडियो में एक हम करंट अफेयर्स या हम बोल सकते हैं कि एक प्रीलिम्स के लिए इम्पॉर्टेंट पार्ट ये है वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स, जिसमें हम tangible और intangible जो साइट्स हैं हमारी इंडिया की उनके बारे में आज हम डील करेंगे। उससे पहले अगर मेरी वीडियोस थोड़ी बहुत भी हेल्पफुल लग रही हैं तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट है कि हमें ये देखना है, जैसे कोई भी साइट है तो उसके लिए अगर उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में हमें दर्जा देना है तो उसके लिए क्या-क्या क्राइटेरियाज दिए गए हैं यूनेस्को के द्वारा। किसके द्वारा? यूनेस्को के द्वारा कि क्या-क्या उनके क्राइटेरियाज हैं, क्या उनकी उनके बेनिफिट्स होंगे, अगर उनको वो मिल जाएगा तो उससे उनको क्या बेनिफिट्स होंगे। तो ये देखते हैं आज हम। तो इसमें लिखा हुआ है the nominated sites must be of outstanding universal value. जो भी नॉमिनेटेड साइट्स हैं, जो भी साइट्स हैं हमारे इंडिया में अलग-अलग प्लेसेस पर, उनका आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू मतलब पूरे में उनका एक वैल्यू होना चाहिए, वो कुछ इंडिकेट कर रहे हैं, उनका कोई कल्चरल वो होना चाहिए। And should be meet at least one of the ten mention criteria. Okay, तो क्राइटेरियाज क्या क्या हैं? Represents a masterpiece of human creative genius, मतलब कि ह्यूमन के द्वारा बनाया गया हो, बनाया गया मास्टरपीस होना चाहिए। उसके अलावा exhibits an important interchange of human values over a span of time और within a cultural area of the world, मतलब उसमें उन जो साइट्स हैं उनमें कुछ ह्यूमन वैल्यूज़ का दिखना चाहिए कि वो किस तरह की, और उनमें काफ़ी डेवलपमेंट आर्किटेक्चर और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी कुछ भी है तो अभी वो एक क्राइटेरिया हो सकता है। Bears a unique और exceptional testimony to a cultural tradition और to और to a civilization which is living और which has disappeared, मतलब कि एक कल्चरल ट्रेडिशन होना चाहिए, उनका मतलब जो उनका ट्रेडिशन है वो पहले का जो सिव जो पहले की सिविलाइजेशंस हुआ करती थी वो अभी भी दिख रही हैं या डिसअपियर्ड हो चुकी है, मतलब वो हट चुकी हैं, गायब हो चुकी हैं। ठीक है। Is an outstanding example of a type of building, architectural, technological ensemble और लैंडस्केप, मतलब इस तरह की जो भी टेक्नोलॉजिकल उसमें अगर बहुत ज़्यादा कोई अचीवमेंट है या उसमें कोई आर्किटेक्चर बहुत शानदार आर्किटेक्चर है तो वो सब इनके क्राइटेरियाज होंगे। इसी तरह इसमें लिखा हुआ है is an outstanding example of traditional human settlement, मतलब ह्यूमन सेटलमेंट का कोई भी एग्जाम्पल हो वो। इसके अलावा इस डायरेक्टली और tangibly associated with events और लिविंग ट्रेडिशन, मतलब कोई भी ऐसी साइट जो हमारे जो डेली के जो लिविंग ट्रेडिशंस हैं उनको दर्शाती हो, तो ये सारे क्राइटेरियाज हैं। इसमें से कुछ भी अगर वो मेंशन हो जाता है या वो लोग इस चीज़ को कवर कर लेते हैं तो वो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में उनको दर्जा मिल जाता है। नेक्स्ट देखते हैं इसके बेनिफिट्स क्या हैं। जैसे कोई भी साइट को अगर यूनेस्को का, यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में अगर दर्जा मिल रहा है तो उसके क्या बेनिफिट्स हैं, क्या उनको क्या क्या मिलेगा। तो इसमें लिखा हुआ है brings international attention to the need for the preservation and conservation of the site. उस साइट को कंजर्व और प्रिजर्व करने के लिए इंटरनेशनल अटेंशन दिया जाएगा, ठीक है। उसके अलावा उसमें एक ऐसा क्या होगा कि टूरिज़्म को लाया जाएगा जिसकी वजह से वहाँ का जो इकोनॉमिक जो बेनिफिट है वो इंक्रीज़ होगा। ओके, देन नेक्स्ट लिखा हुआ है UNESCO can provide funds for restoration. जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये सब किसका काम है, यूनेस्को का, तो यूनेस्को उनको प्रोवाइड्स कराएगी फंड्स वगैरह, जिसकी वजह से उनका जो रिस्टोरेशन है, प्रिजर्वेशन वगैरह है, उन सब चीज़ों में उनको हेल्प मिलेगी अगर ज़रूरत है तो, ठीक है। Promotes close ties with the United Nation system and the prestige and support it provides, मतलब यूनाइटेड नेशन सिस्टम के साथ क्लोज टाइज को प्रमोट करेगी। Enables access to global project management resources, मतलब अगर ग्लोबल प्रोजेक्ट में उनको हेल्प करेगी, उनको जो रिसोर्सेज हैं वो प्रोवाइड कराने में सक्षम रहेगी, ठीक है। Facilitates creating partnership between the government, private sector and NGOs to achieve conservation goals, ठीक है। उसके अलावा लिखा हुआ है कि जो भी मतलब एनजीओज वगैरह हैं, प्राइवेट सेक्टर्स हैं, गवर्नमेंट, उन सब के बीच में एक ऐसा पार्टनरशिप क्रिएट करेगी जिसकी वजह से वो सब लोग मिलकर कंजर्वेशन जो गोल है या प्रिजर्वेशन या रिस्टोरेशन जो भी गोल है उसको पूरा करने में हेल्प करे, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है site becomes protected under the Geneva convention against destruction और मिसयूज what है। मतलब ये जो लिखा हुआ है कि जो साइट है वो किसके अंदर, ये वाला जो पॉइंट है वो इम्पॉर्टेंट है, जेनेवा कन्वेंशन के अंदर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि कौन कौन सी साइट्स हैं। वैसे तो आप देखेंगे बहुत सारी साइट्स हैं, मतलब फिफ्टी से आ, और आगे होंगी, फिफ्टी सिक्सटी के आसपास, लेकिन मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट लिखे। अगर आप चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए कि अगर आपको पूरी जो साइट्स वगैरह या आप नेट पर सर्च करेंगे तो वहाँ पर भी आपको मिल जाएंगी, तो आपको ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक बार देख लीजिए कि कौन कौन सी है, उससे काम हो जाएगा, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको कुछ ही साइट्स, मतलब जो कल्चरल साइट्स हैं उनके बारे में बताया, जैसे कि Ajanta caves Maharashtra, Taj Mahal, Agra fort, sun temple Konark Orissa, group of monuments at Mahabalipuram. Next देखते हैं, बहुत सारी हैं, एलिफेंटा केव्स हैं, उसके बाद चोला टेम्पल है, दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे है, महाबोधि टेम्पल है, उसके अलावा नीलगिरी माउंटेन रेलवेज़ हैं, रेड फोर्ट कॉम्प्लेक्स है, ये सब, ये जो सारे हैं ये कुछ ही मैंने आपको बताया, उसके अलावा भी काफ़ी हैं। उसके बाद हम हम देखते हैं intangible. tangible मतलब जिनको हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, वो मतलब छू सकते हैं, वो होता है tangible. और intangible जिनको हम छू नहीं सकते, महसूस कर सकते हैं, तो वो हो जाता है intangible कल्चरल हेरिटेज। इसका मतलब एम क्या है कि जो भी हमारे जो with the aim of ensuring the better protection of important intangible cultural heritage world wide and to create awareness of their significance. मतलब कि जो भी इम्पॉर्टेंट intangible cultural sites हैं उनको प्रोटेक्शन दिलाने का उनका एक एम होता है। ये ये भी एम यूनेस्को के द्वारा है। उसके अलावा जो भी जो भी डांसेज हैं या कोई भी अगर बहुत ज़्यादा कल्च बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साइट है तो या डांस है या कोई फेस्टिवल है तो उस चीज़ को अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए ये वाली जो साइट्स बनाई गई हैं, ठीक है। उसके बाद ये देखते हैं कि कौन कौन सी साइट्स हैं हमारे इंडिया में। जैसे first is Koodiyattam Sanskrit theatre included in 2008। ये वाला जो पार्ट है वो वैसे बेसिकली आपका आर्ट एंड कल्चर में आता है, जो हमारी हिस्ट्री के आर्ट एंड कल्चर है उसमें ये वाला पार्ट आता है। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्योंकि प्रीलिम्स में आर्ट एंड कल्चर से अब क्वेश्चंस भरने लगे हैं तो आप देख सकते हैं, उस हिसाब से आपके लिए हेल्पफुल हो जाएगा। ये आपको यूपीएससी, Mppsc और एसएससी वगैरह जो भी एग्जाम्स हैं उन सब में आपको हेल्प करेगा, ठीक है। तो Koodiyattam Sanskrit theatre included in 2008 कब किया गया था? एड 2008 में। उसके अलावा it is a combined dance drama conducted by the Chakyars, a sub caste among Hindus who play the male caste traditionally in the state of Kerala. तो वो इम्पॉर्टेंट क्या हो जाता है यहाँ पर, जो कोडियट्टम है, जो संस्कृत थिएटर है वो केरला का है, ठीक है। कहाँ का है? केरला का। उसमें जो वुमेन होती है नाम्बियर कास्ट की, वो फीमेल रोल्स का प्ले करती हैं, ठीक है। जैसा कि आपको इस इमेज में शो हो रहा है कि इस तरह से जो तैयार होके जो प्लेज होते हैं वो कोडियट्टम केरला का है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं रम्बन। रम्बन इंक्लूडेड इन 2009। ये एक रिलीजियस फेस्टिवल और रिचुअल थिएटर है। कहाँ का है? उत्तराखंड का। इम्पॉर्टेंट है, इसको अंडरलाइन कीजिएगा। कहाँ का है? उत्तराखंड का। Celebrated by the Hindu community in the Salur Dungar villages of the Painkhanda Chamoli district of Uttarakhand. जैसा कि आपको इस इमेज में दिख रहा है, इस तरह के जो मास्क वगैरह पहन के और जो भी अलग-अलग तरह के एक्ट्स, जो भी हमारे कल्चरल ट्रेडिशंस हैं उनको शो करना, ये किस में है? रमन, जो कि उत्तराखंड का है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम चाव। चाव से आपको क्वेश्चंस मिल ही जाएंगे, करंट अफेयर्स में भी मिल जा मिल सकते हैं आपको और आर्ट एंड कल्चर में भी मिल सकते हैं। तो काव चाव जो है वो तीन जगह का है, तो आपको वहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखिए, चाव जो है वो 2010 में इंक्लूड किया गया था यूनेस्को के द्वारा। It is a tribal martial art perform mainly in the states of Orissa, Jharkhand and West Bengal. There are three sub genres, मतलब इसके जो तीन और डिवीज़न है जिसमें dance based on the Place of their origin and development. मतलब जो भी तीन सब डिवीज़न है या जेनरे हैं वो उन प्लेसेस और उन ओरिजिन और उन डेवलपमेंट के हिसाब से हैं, ठीक है। तो जैसे कि पुरुलिया चाव ये कहाँ का है? वेस्ट बंगाल का है। सेरई किला चाव झारखंड का है एंड मयूरभंज चाव उड़ीसा का है। तो आप ये वाला इंपॉर्टेंट रखिएगा, पुरुलिया चाव जो भी है वो कहाँ का है? वेस्ट बंगाल का, ठीक है। अब हम देखते हैं, जैसा कि आपको इस इमेज में दिख रहा है इस तरह के वो मास्क वाला, इस तरह से करंट अफेयर्स भी आया था चाव से रिलेटेड, तो वो भी देख लीजिएगा आप। और ये जो इस तरह से जो मास्क लगा लगाकर जो डांस किया जाता है वो चाव में होता है, जो कि 2010 में ऐड किया गया था और तीन प्लेसेस से रिलेटेड है, जो है उड़ीसा, झारखंड एंड वेस्ट बंगाल, ठीक है। उसके बाद देखेंगे मुडी एट्टू इंक्लूडेड इन 2010, कब इंक्लूड किया गया था? 2010 में। ये एक ट्रेडिशनल रिचुअल थिएटर है जिसमें फोक डांस और drama in the states of Kerala. कहाँ पर है ये? केरला में। Mythological tale of a battle between the goddess Kali and the demon Darika, ठीक है। जो भी जो देखिएगा कि बुद्धिस्ट चैंटिंग ऑफ लद्दाख, ये इसमें आपको कोई डिफिकल्टी नहीं होगा कि बुद्धिस्ट वाला जो कोई भी अगर उससे रिलेटेड बात आती है तो वो हम लद्दाख में पहुंच जाते हैं, मतलब जो हमारा इस तरह के सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, ये वाला जो रीजन है, ठीक है। It included in 2012, it refers to the recitation of sacred Buddhist text in the trans Himalayan Ladakh region in the state of Jammu and Kashmir, ठीक है। ये कहाँ का है? जम्मू कश्मीर लद्दाख रीजन, ठीक है। Kalbelia included in 2010, perform by the tribe of the same name in the state of Rajasthan. मतलब इसी तरह से राजस्थान में मतलब ये वाला जो क्या बोल सकते हैं हम, डांस बोल सकते हैं, तो वो राजस्थान में मनाया जाता है, ठीक है। जिसमें क्या होता है कि स्टोरी मतलब उन उसमें क्या होता है कि इन लोगों का जो ऑक्यूपेशन होता है, मतलब जो स्नेक होते हैं उनको पकड़ना और उनका जो जहर होता है, जो स्नेक का जो जहर होता है ना, उसका ट्रेड करना, जैसा कि इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, जैसा कि मैंने आपको जो बताया था बुद्धिस्ट चैंटिंग वाला इमेज ये है। देन उसके बाद ये जिसमें मतलब जो बुद्धिस्ट लोग होते हैं वो चैंटिंग करते हैं इस तरह से बजाकर, ये जो दिख रहा है आपको। उसके अलावा ये कलबेलिया डांस है जो राजस्थान में बहुत ज़्यादा फेमस है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं Sankirtana included in 2013, it is a ritual singing, drumming and dancing art form of Manipur. ये कहाँ का है? मणिपुर का है। This art form is perform to mark religious occasions and various stages in the life of Manipur Vaishnavites. Practice at temples. The performers here narrate the life and deeds of Lord Krishna through songs and, and dances. ठीक है, इसमें बोला गया है कि जो भी ये जो संगीताना, जो ritual singing, drumming and dancing art है वो कहाँ का है? मणिपुर का है। जैसा कि आपको इस इमेज में दिख रहा है, इसमें ये लोग लॉर्ड कृष्णा की भक्ति करते हैं, ठीक है, सिंपल लॉर्ड कृष्णा जी की भक्ति करते हैं। उसके बाद नवरोज इंक्लूडेड इन 2016। अच्छा चलिए नवरोज से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछती हूँ मैं आपसे कि जो नवरोज फेस्टिवल है वो किस रूलर के द्वारा, मतलब मिडाइवल पीरियड में किसी रूलर के द्वारा स्टार्ट किया गया था, तो वो कौन सा रूलर था, किस डायनेस्टी से बिलोंग करता है और किस इस किस एडी में या किस टाइम पीरियड में उसने ये वाला फेस्टिवल स्टार्ट किया था, तो वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। उसके बाद it indicates the beginning of the new year of the Parsis and also celebrated as the spring festival by the Kashmir community. ये कश्मीर कम्युनिटी के द्वारा मनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए कुंभ मेला, ये कब स्टार्ट हुआ? 2007, इसको ऐड किया गया था 2017 में, ठीक है। अच्छा, इससे रिलेटेड भी बताइए कि कुंभ मेला किस मतलब रूलर के द्वारा स्टार्ट किया गया था, ये भी ये एंशिएंट का है, ये वाला जो क्वेश्चन है वो एंशिएंट का है, तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। तो ये the largest rotation congregation of pilgrims on earth during which, जिसमें क्या होता है आप लोगों को पता होगा मोस्टली लोगों को कि जिसमें वो लोग मतलब नहाते हैं वो जो रिवर है उसमें जाके, तो ये वाला आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो जो भी मैंने आपसे क्वेश्चंस पूछे हैं वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए और प्लीज़ घर पर रहिए, बाहर ना जाएं, please stay safe, thank you.